नमस्कार, मैं तरुण वर्मा और मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या Positive Affirmations सच में काम करती हैं? क्या Positive Affirmations जो कि यूट्यूब पर बहुत पॉपुलर हैं और आप कई सारे अलग-अलग इश्यूज पर Positive Affirmations सुनते होंगे, पर क्या ये Positive Affirmations काम करती हैं? क्या इनमें ऐसा कुछ है कि ये काम कर सकती हैं और एंजाइटी, डिप्रेशन या कॉन्फिडेंस इश्यूज को रिजॉल्व करने में मददगार साबित होती हैं? अगर हाँ तो कैसे और अगर नहीं तो क्यों? साथ ही वीडियो में आगे बताऊँगा कि कैसे Positive Affirmations को सही तरह से यूज किया जा सकता है, कैसे Positive Affirmations को बनाया जाए और कैसे उनका सही इस्तेमाल करने से वो फायदा दे सकती हैं। आइए अब इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Positive Affirmations सेल्फ हेल्प का, खुद की मदद करने का एक बहुत अच्छा और आसान तरीका है, जिससे कि अपने अंदर कॉन्फिडेंस इश्यूज, एंजाइटी के इश्यूज, डिप्रेशन या मोटिवेशन के इश्यूज को रिजॉल्व किया जा सकता है। मतलब डिप्रेशन को थोड़ा दूर भगाने में, एंजाइटी को दूर भगाने में ये कुछ लोगों को मददगार साबित होती हैं। जैसे आपने अक्सर एफर्मेशंस का इस तरह से यूज किया होगा जब आप खुद को ये कहते होंगे, मेरे अंदर वो काबिलियत है कि मैं कामयाब हो सकता हूँ, मेरे अंदर बहुत आत्मविश्वास है और मैं अपने हर काम को सफल बना सकता हूँ, मैं अपने को स्वस्थ करने की पूरी क्षमता रखता हूँ। इस तरह की सिंपल सी स्टेटमेंट्स को यूज करके बहुत आसान होता है कि हम अपना ध्यान अपने अंदर की नेगेटिव थॉट्स या नेगेटिव बिलीफ से हटाकर अपनी स्ट्रेंथ पर ले जाएँ, उन क्षमताओं, उन ताकतों पर ले जाएँ जो कि ना ही सिर्फ हमारा कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने में मदद दें, पर साथ ही कुछ ऐसी क्षमताओं पर भी ध्यान ले जाया जा सकता है जो कि हमारे अंदर ऑलरेडी हैं, पर हम या तो उनका इस्तेमाल नहीं करते या फिर हम उन्हें भूल चुके हैं। क्योंकि एंजाइटी, डिप्रेशन या स्ट्रेस के फेजेस में उस दौरान हम अपनी ताकतों को, अपनी क्षमताओं को भूल जाते हैं। तो Positive Affirmations हमें हेल्प करती हैं कि हम इस तरह की अपनी स्ट्रेंथ को याद दिलाएँ और अपने मन पर जो भी नेगेटिविटी का कचरा जमा है उसको साफ करके, अपनी ताकत को याद करके अपनी सोच और अपने एक्शंस को बेटर बना पाएं। कुछ इस तरह से Positive Affirmations का लक्ष्य रखा जाता है और यही कहा जाता है, यही प्रॉमिस होता है कि Positive Affirmations इसी तरह काम करती हैं। पर क्या ये सच में काम कर जाएँगी? कुछ हद तक। Positive Affirmations वैसे तो हमारे माइंडसेट को थोड़ा शिफ्ट करने में मदद देती हैं, जहाँ हम अपने अंदर की अक्षमताओं, अपनी वीकनेसेस पर बहुत ज़्यादा फोकस करते रहते हैं। कोई भी नकारात्मक या अनफेवरेबल सिचुएशन होती है उसमें सारा ध्यान अपनी लिमिटेशंस पर, वीकनेसेस पर चला जाता है। तो ऐसे में हमारा ध्यान शिफ्ट कराने में, ध्यान को हटाने में Positive Affirmations हेल्पफुल होती हैं। पर यह कोई ऐसा कोई जादुई तरीका नहीं है जिससे कि हम कोई बड़ी सक्सेस ले लें, सारा मानसिक स्वास्थ्य अपना बेहतर कर लें जो भी हमारे अंदर की कमियाँ हैं सबको दूर कर दें, जो भी अब तक हमारी लाइफ में अटका हुआ है वो सब रिजॉल्व हो जाए, कोई अपने अंदर बहुत सारी ताकतें ले आए। कुछ ऐसा मैजिकल इलाज नहीं है ये Positive Affirmations जिससे कि इस तरह के लक्ष्य साधे जा सकें। तो बात करते हैं कि फिर ये Positive Affirmations काम कैसे करती हैं। ये समझने के लिए कि Positive Affirmations कैसे कुछ लोगों पर काम कर देती हैं, इसके लिए हमें ये समझना होगा कि हमारा माइंड और हमारा ब्रेन, हमारा मन और मस्तिष्क, उसके काम करने का ऐसा क्या एक सीक्रेट तरीका है जिससे कि ये स्टेटमेंट्स जो कि केवल हम सोच रहे हैं, केवल हम इमेजिन कर रहे हैं, पर फिर भी वो हमारे बिहेवियर को, हमारे मेंटल हेल्थ को इन्फ्लुएंस करने की ताकत रखती हैं। दोनों की यहाँ पर भूमिका है, मन की भी और मस्तिष्क की भी। एक्चुअल में हमारा जो ब्रेन है उसको बहुत सारे सिग्नल हमारे सेंसेस के थ्रू बाहर की दुनिया से मिलते हैं। साथ ही हमारे विचार, हमारी इमेजिनेशंस, हमारी थॉट्स भी ब्रेन को बहुत सारे सिग्नल देती हैं। और क्योंकि हमारे मन में ये ताकत है कि वो किसी भी तरह की पॉसिबिलिटी, संभावना को इमेजिन कर सकती है, उसकी कल्पना कर सकती है, तो ब्रेन को जब ये इमेजिनेशन के सिग्नल मिलते हैं तो उस बीच हमारा दिमाग कई बार फर्क नहीं कर पाता कि सच क्या है और झूठ क्या है, इमेजिनेशन क्या है और रियलिटी क्या है। और यही एक दिमाग का प्रोसेस है या काम करने का तरीका है जो कि हमारे फायदे में और नुकसान में दोनों तरह से काम कर सकता है। नुकसान में जब ये काम करेगा तो हमारे मेंटल हेल्थ कंडीशंस क्रिएट करेगा, जैसे कि डिप्रेशन या एंजाइटी के ये जो डिसऑर्डर हैं ये इसलिए बन जाते हैं क्योंकि हमारा दिमाग रियलिटी को ना देखकर अपनी ही कुछ इमेजिनेशंस में चला जाता है, जिसमें भले ही हमारे अंदर बहुत सारी ताकतें हों, क्षमताएँ हों, एबिलिटीज हों, पर फिर भी क्योंकि हम बार-बार सोचते हैं कि हमारे अंदर एबिलिटी नहीं है, हम वीक हैं, हम वर्थलेस हैं, हमारा दिमाग ये सोचने लगता है और हम एक्चुअल में बहुत ही बुरा महसूस करने लगते हैं और मूड हमारा खराब हो जाता है। तो वहीं अगर हम इस दिमाग के काम करने की क्षमता को अगर देखें कि कैसे ये फायदे में आती है, तो हम पाते हैं कि हमारी जो बिलीफ्स हैं, थॉट्स हैं, अगर वो पॉजिटिव साइड जाएं, अगर हम कुछ पॉजिटिव इमेजिन करें, तो हमारा दिमाग सच में हमें ऐसा यकीन दिलाने लगता है कि ये रियलिटी है, हमारे साथ असल में ऐसा हो रहा है, और उसी से हमारे अंदर मूड में और हमारे एक्शंस में बदलाव आने लगते हैं। तो ये तो बात हुई हमारे माइंड और हमारे ब्रेन के बीच के कनेक्शन की, कि अगर हम अपनी इमेजिनेशन में कुछ भी विचार करने की कोशिश करते हैं तो हमारा ब्रेन वो सिग्नल लेता है, ब्रेन को लगता है कि शायद कुछ रियलिटी के बारे में बात की जा रही है, और ब्रेन उसे मानने लगता है, हम उसमें यकीन करने लगते हैं और धीरे-धीरे हमारे मेंटल हेल्थ में बदलाव आते हैं। साथ ही हमारे ब्रेन का एक नेचर है जिसे कहा जाता है न्यूरोप्लास्टिसिटी।
न्यूरोप्लास्टिसिटी का मतलब है कि किसी भी एक्सपीरियंस की वजह से या हमारे विचार या हमारे कुछ अनुभवों की वजह से हमारे दिमाग के काम करने का ढंग बदल सकता है। तो मान लीजिए अगर आप एक टाइम पे बहुत पॉजिटिव थे, बहुत हेल्दी फंक्शनिंग करते थे, माइंड बिल्कुल पॉजिटिव रहता था, आपके कुछ नकारात्मक अनुभव हुए और धीरे धीरे आपके ब्रेन की केमिस्ट्री चेंज हो गई और आपको डिप्रेशन आ गया, ब्रेन के केमिकल्स में इम्बैलेंस आ गया, जिसकी वजह से आपको या तो दवाइयाँ लेने की जरूरत पड़ी या फिर आपको थेरेपी या कुछ और तरीके इस्तेमाल में लाने की जरूरत पड़ी, जिससे कि आप फिर से अपनी ब्रेन केमिस्ट्री को चेंज कर पाएं और फिर से आप स्वस्थ हो पाएं। और जब भी कोई मेंटल डिसऑर्डर से रिकवर करता है तो उसकी ब्रेन केमिस्ट्री में चेंजेस आते हैं, नए सिरे से ब्रेन जो है वो अडेप्ट कर लेता है और वही ब्रेन की क्षमता जिसकी वजह से वो अच्छे से बुरे स्टेट में गया था, उसी तरह से वो बुरे स्टेट से अच्छे स्टेट की तरफ चला जाता है। मतलब ब्रेन के अंदर कनेक्शंस जो कि नॉर्मल थे वो एबनॉर्मल हो जाते हैं जब डिसऑर्डर होता है, और जब दवाइयां दी जाती हैं या थेरेपी की जाती है तो वही एबनॉर्मल कनेक्शंस ब्रेन के फिर से नॉर्मल होने लगते हैं। तो ब्रेन के अंदर काफी सारे बदलाव आते हैं जिसकी वजह से हम अपने मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर करते हैं। तो चाहे वो हमारे अनुभव हों, चाहे हमारे विचार हों या चाहे हमारे एक्शंस हों, इन सभी का असर हमारे ब्रेन पर पड़ता है। और लंबे समय तक अगर हम पॉजिटिव एक्सपीरियंसेस करते रहें तो हमारी ब्रेन केमिस्ट्री चेंज हो जाती है और हमारी मेंटल हेल्थ इंप्रूव होती है। तो इन्हीं दो प्रिंसिपल्स को अगर हम ध्यान दें, एक मन का काम करने का ढंग जिसमें वो इमेजिनेशंस क्रिएट कर सकता है, फिर ब्रेन का उन सिग्नल्स को लेना और उनको रियल मानना, और फिर धीरे-धीरे जब इसी तरह के इमेजिनेशंस को रिपीट किया जाएगा, बार-बार इनके बारे में सोचा जाएगा और इनसे अपने एक्शंस को चेंज किया जाएगा, तो दिमाग का स्ट्रक्चर बदल जाएगा, जिसकी वजह से स्थायी बदलाव आने के साथ हमारे मेंटल हेल्थ में इंप्रूवमेंट आएगी। तो कुछ इस तरह से Positive Affirmations हमारे दिमाग और हमारे मन में असर लाते हैं और इस तरह से उनके इंपैक्ट को, इन्फ्लुएंस को हम एक्सपीरियंस करते हैं, जिससे कि मेंटल हेल्थ इंप्रूव होती है। जैसे मान लीजिए आप अपने माइंड में कुछ इमेजिनेशन लाते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप एक इंटरव्यू दे रहे हैं और आप अपने को कुछ इस तरह से इमेजिन करते हैं कि आप बड़े कॉन्फिडेंस के साथ वो इंटरव्यू दे रहे हैं, आपके पास वो सारे आंसर्स हैं जो कि आपको देने हैं, जो कि सामने वाला इंटरव्यू लेने वाला पूछ रहा है, और आप बड़े कॉन्फिडेंस के साथ आंसर दे रहे हैं। साथ ही आप अपने मन में वो सारे एफर्मेशंस ला रहे हैं कि मेरे अंदर आत्मविश्वास है, मैं इंटरव्यू अच्छे से दे सकता हूं, मैंने अच्छी पढ़ाई की हुई है, मैं किसी भी सिचुएशन में अच्छे से परफॉर्म कर सकता हूं। जब आप इस तरह के एफर्मेशंस भी रिपीट करते हैं और एक इमेजिनेशन बना लेते हैं कि आप एक अच्छा इंटरव्यू दे रहे हैं, तो हमारे ब्रेन के वही एरियाज एक्टिवेटेड हो जाते हैं जो कि रियल लाइफ एक्सपीरियंस के दौरान भी एक्टिवेट होते हैं। तो इमेजिनेशन और रियलिटी का एक्सपीरियंस एक ही टाइप के ब्रेन एरियाज को एक्टिवेट करता है। ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो कि हमारे फायदे में काम करता है।
तो जब बार बार इस तरह की एफर्मेशंस को रिपीट किया जाएगा तो इससे हमारे ब्रेन को सिग्नल मिलेगा और ब्रेन इन एफर्मेशंस को फैक्ट मानने लगेगा, रियल मानने लगेगा। ब्रेन को लगेगा कि हाँ सच में मैं ऐसा ही हूँ, सच में मैं ऐसी ही हूँ, सच में मेरे साथ ऐसा ही होता है, और वैसे ही रियलिटी हमारा ब्रेन हमें दिखाने लग जाएगा। और जब आप सच में मानते हैं कि आप ऐसे हैं या ऐसा सोचते हैं तो आपके एक्शंस भी फिर वैसे ही बदल जाएँगे। और जब एक्शंस बदलते हैं तभी हमारे लिए रियलिटी बदलती है, एक्सपीरियंसेस में बदलाव आता है, और जब उन एक्सपीरियंसेस की वजह से हमें फीडबैक मिलता है, हमारे एक्सपीरियंसेस हमारे मन मुताबिक होते हैं, तो हमारे बिलीफ्स बदलते हैं, दुनिया को देखने का हमारा तरीका बदलता है और हम धीरे-धीरे पॉजिटिव हो जाते हैं। गहरे में हमारे दिमाग में पॉजिटिविटी जगह बनाने लगती है। जैसे मान लीजिए आपके मन में बहुत नेगेटिव थॉट आ रही है जो बहुत एंजाइटी लाती है, जैसा कि इंटरव्यू का एग्जाम्पल दिया, कुछ इसी से रिलेटेड नेगेटिव थॉट आती है। मैं तो इंटरव्यू बिल्कुल अच्छे से नहीं दे पाती, इंटरव्यू देना तो मेरे लिए बहुत एंजाइटी प्रोवोकिंग होता है, मुझे लगता है दूसरे कैंडिडेट्स जो होंगे वो मुझसे ज़्यादा अच्छा आंसर देंगे, शायद जो इंटरव्यू लेने वाले हैं वो इतने स्मार्ट होते हैं कि वो मेरे अंदर की कमी को पकड़ लेंगे, वो जान जाएँगे कि मेरे को किन टॉपिक्स की नॉलेज है या नहीं है, और वो मेरे से बहुत मुश्किल सवाल पूछेंगे। मुझे नहीं लगता कि वो मुझे नौकरी देंगे, देखती हूँ कि मुझे ये इंटरव्यू देना है या नहीं, शायद इसका कुछ फ़ायदा ना हो, शायद कोई और जॉब के लिए अप्लाई किया जाए। इस तरह की नेगेटिव थॉट से हो सकता है कि आप गिव अप कर दें और आप शायद इंटरव्यू के लिए अपीयर ही ना करें। या हो सकता है कि अगर आप इंटरव्यू दे भी दें तो भी आपका कॉन्फिडेंस इतना गिरा रहेगा कि आप एक अच्छा इंटरव्यू दे ही नहीं पाएँगे, अच्छी परफॉर्मेंस ला ही नहीं पाएँगे। अब इसी की जगह अगर आप Positive Affirmations बोलते हैं, जैसे मेरे अंदर वो स्किल्स और नॉलेज हैं जिससे कि मेरा सिलेक्शन हो सकता है, मेरे अंदर वो कॉन्फिडेंस है जिससे कि मैं किसी भी सवाल का आंसर कर सकती हूँ और सामने वाले को इंप्रेस कर सकती हूँ, मैं इस जॉब के लिए उतनी ही परफेक्ट हूँ जितना कि कोई दूसरा कैंडिडेट परफेक्ट है। जैसे मेरे अंदर कोई लिमिटेशंस हैं, ऐसे ही दूसरे कैंडिडेट्स में भी कुछ ना कुछ लिमिटेशंस हैं। अगर मैं कॉन्फिडेंस रखूँगी तो सामने वाले को भी कॉन्फिडेंस दिखेगा और ऐसे में वो मेरे को हायर कर लेंगे और मुझे जॉब मिल जाएगी। जब इस तरह के थॉट्स आप अपने मन में लाओगे तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, इंटरव्यू देते टाइम आप अच्छे से प्रेजेंट कर पाएँगे खुद को और हर सवाल का जवाब भी दे पाएँगे। इस तरह के Positive Affirmation से इंटरव्यू के दौरान काफी रिलैक्स फील करेंगे। और जब आप मन में बिठा के जाएँगे कि आप पूरी तरह से तैयार हैं, तो आपके मन में जो सेल्फ डिफीटिंग थॉट्स होती हैं, नेगेटिव बिलीफ्स या थॉट पैटर्न्स होते हैं, वो भी ट्रिगर नहीं होंगे, जो कि आपके इंटरव्यू की सक्सेस में बाधा नहीं डाल पाएँगे। तो ये तो बात रही कि कैसे Positive Affirmations काम करते हैं, कैसे दिमाग की केमिस्ट्री बदल जाती है और कैसे एक डिफिकल्ट सिचुएशन को भी आसानी से एक पर्सन डील कर सकता है जब वो अपने मन में Positive Affirmations लाए। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज Positive Affirmations के बारे में समझने की है कि केवल Positive Affirmations को रिपीट करने से फायदा नहीं होता।
आपको एक्शन लेना पड़ता है। इनफैक्ट Positive Affirmations को बनाने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि वो इस तरह से बनाई जाएँ जिसके बेसिस पर आप कोई एक्शन ले पाएँ। केवल Positive Affirmations को रिपीट करने से फायदा नहीं होगा, थोड़ी बहुत देर के लिए आपका मोटिवेशन बढ़ जाएगा, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, पर फिर भी आपको कोई एक्शन तो लेना ही पड़ेगा ताकि अपने Positive Affirmations में जो आपने सोचा है उसको अपने लिए रियल बना पाएं। तो एफर्मेशंस को इस तरह से देखना जरूरी है कि ये एक कदम है बदलाव के लिए, ये अपने में कोई बदलाव नहीं है, ये एक स्टेप फॉरवर्ड है चेंज के लिए, अपने में पूरा चेंज नहीं है। केवल थॉट लाने से चेंज नहीं हो जाएगा कुछ, थॉट्स केवल एक पुश देंगे, एक धक्का देंगे आपको, एक सहारा देंगे जिससे कि आप एक अच्छा एक्शन ले पाएं। और एक्शन लेने के बाद ही आप जब अच्छा रिजल्ट देखेंगे तो ही आपका मन मस्तिष्क पूरी तरह से बदलेगा। अब मान लीजिए आप जॉब करते हैं और आपको रेगुलरली मीटिंग्स अटेंड करनी पड़ती हैं, और कई बार ये मीटिंग्स जो होती हैं बड़ी अनटाइमली होती हैं, अनप्रिडिक्टेबल होती हैं। अचानक से मैसेज आ जाएगा कि अगले दिन मीटिंग है, या आप ऑफिस में हैं और अचानक से आपको मीटिंग के लिए बुला लिया जाएगा। अब आपको एंजाइटी होती है, आप परेशान हो जाते हैं, आपसे सवाल किए जा सकते हैं, आपको क्वेश्चन किया जा सकता है। तो स्वाभाविक है कि ऐसे में आपकी एंजाइटी बढ़ेगी अगर आपको एंजाइटी की प्रॉब्लम्स अक्सर रहती हैं। तो ऐसी सिचुएशन को फेस करने से पहले अगर आप अपने मन में Positive Affirmation लाएं कि चाहे सिचुएशन कितनी ही एंजाइटी वाली क्यों ना हो, मैं किसी भी सिचुएशन में अपने को शांत कर सकती हूं, या मैं अपने को किसी भी तरह के स्ट्रेसफुल सिचुएशन में शांत और रिलैक्स कर सकता हूं और सिचुएशन को अपने कंट्रोल में रख सकता हूं। जब इस तरह की एफर्मेशन आप लाते हैं तो ऐसे में अगला स्टेप जो आपको लेना होगा वो ये कि जब आप मीटिंग फेस करने जाएं तो या तो मीटिंग से पहले और या मीटिंग के दौरान अगर आपके पास टाइम है तो आपको थोड़ी सी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करनी होंगी, अपने को थोड़ा शांत करने के लिए, रिलैक्स करने के लिए डीप ब्रेथ लेने होंगे। और डीप ब्रीदिंग के साथ जब आप अपने को शांत करते हैं और आप सच में पाएंगे कि जो एफर्मेशन आपने मन में सोची थी वो अब रियल में आपके अंदर एक बदलाव ला रही है और आपको वो मीटिंग फेस करने के लायक बना रही है जिसमें कि आप डर नहीं रहे। तो इस तरह की टैक्टिक्स जब यूज की जाती हैं, जो कि बिहेवियरल टैक्टिक्स हैं, बिहेवियरल टेक्निक्स हैं, जब इनको Positive Affirmations के साथ यूज किया जाता है तभी Positive Affirmations अपना सबसे अच्छा असर लाती हैं। क्योंकि Positive Affirmations किस लिए बोली जाती हैं? ताकि आप स्ट्रेसफुल, एंजाइटी वाली, डिप्रेसिंग सिचुएशंस को ओवरकम कर सकें, उनका सामना कर सकें। आपको लगता है कि आप उस सिचुएशन में डर जाएंगे, अपना बेस्ट नहीं दे पाएंगे और आपके मन में बहुत सारी नेगेटिव थॉट्स ट्रिगर हो सकती हैं। तो इसी को रिप्लेस करने के लिए जब आप अपने मन को तैयार करते हैं, प्रिपेयर करते हैं, तभी Positive Affirmations की सबसे ज्यादा नीड होती है, जरूरत होती है। और Positive Affirmations बोलकर, सोचकर जब आप पहला स्टेप ले लेते हैं, पहला पड़ाव पार कर लेते हैं, उसके बाद आपको रिलैक्स करना है या कोई बिहेवियरल एक्सरसाइज करनी है, या अगर आपने सीबीटी सीखी है, मतलब कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी सीखी है, तो आप कुछ कॉग्निटिव एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, अपने थॉट्स को एनालाइज कर सकते हैं, सिचुएशन को एनालाइज करने के लिए नए-नए पर्सपेक्टिव ला सकते हैं।
सिचुएशन को नए तरह से देख सकते हैं, लोगों के बिहेवियर को पॉजिटिवली इंटरप्रेट कर सकते हैं। पर यह सब आप तभी कर पाएँगे जब आपने पहले से ही अपने मन में थोड़ी सी Positive Affirmations को क्रिएट किया है। तो Positive Affirmations केवल आपको एक दिशा, एक डायरेक्शन देती हैं, आपको सहारा देती हैं, जिससे कि आप रियल वर्ल्ड में सीबीटी की टेक्निक्स को भी इंप्लीमेंट कर पाएँ और अपने अंदर एक पॉजिटिव बदलाव ला पाएँ। और ध्यान दें, अगर आपका वो सिचुएशन अच्छे से हैंडल हो जाता है या अगर आप बहुत अच्छा रिजल्ट देखते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि Positive Affirmations ने ऐसा किया। Positive Affirmations ने सिर्फ बदलाव लाने की भूमि, जमीन तैयार की थी। बदलाव आया जब आपने उस सिचुएशन में अपनी कॉग्निटिव और बिहेवियरल एक्सरसाइज को इंप्लीमेंट किया। तो अब तक की इस डिस्कशन में हमने देखा कि हाँ, Positive Affirmations काम कर सकती हैं, Positive Affirmations का लोगों पर बहुत अच्छा असर पड़ता है, Positive Affirmations एक अच्छा तरीका है जिससे कि अपने मन को, अपने विचारों को बदला जा सकता है, उनको तैयार किया जा सकता है। और ये एक ऐसा पड़ाव है, एक स्टेप है जो कि आप सबसे पहले ले सकते हैं जिससे कि आप अपने को बेहतर बनाएँ। और इस पर कुछ ऐसे रिसर्च भी हुए हैं जो बताते हैं कि कैसे हमारा ब्रेन जो है वो नए तरीके से प्रोग्राम होना शुरू हो जाता है, नए तरीके से सिचुएशंस को देखना शुरू कर देता है, जिसमें जब हमें एक पॉजिटिव रिवॉर्ड की एक्सपेक्टेशन होती है तो हमारे जो एक्शंस हैं, हमारे जो बिहेवियर्स हैं, वो सकारात्मक और वो गोल ओरिएंटेड होने लगते हैं। पर Positive Affirmations कोई रामबाण नहीं है, कोई ऐसी संजीवनी नहीं है जिससे कि सारे विचार आपके बदल जाएँगे और आपकी पूरी मेंटल हेल्थ कंडीशन ठीक हो जाएगी। अब मैं आपको बताऊँगा कि कैसे Positive Affirmations का अच्छा इस्तेमाल किया जा सकता है और कैसे इफेक्टिव मैनर में बढ़िया से तरीके से Positive Affirmations को बनाया जा सकता है जिससे कि ये अपना सबसे अच्छा असर ला पाएं। क्योंकि कुछ भी सोचने से, कुछ भी पॉजिटिव थॉट्स मन में लाने से आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे या आप तैयार हो जाओगे अपने अंदर बदलाव लाने के लिए, ऐसा नहीं होता। Positive Affirmations को बनाने का एक तरीका होता है जिससे कि वो आपको बेस्ट रिजल्ट्स दे पाएं। कोई भी इंटरनेट पर मिलने वाली एफर्मेशन सुनने से, बोलने से, पढ़ने से आप पर असर आए ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है। और हर पर्सन को अपने लिए अपनी कुछ एफर्मेशंस बनानी पड़ती हैं जिनका कि सबसे अच्छा असर उस पर्सन पर आए। इसलिए अगर आप इंटरनेट पर, यूट्यूब पर बहुत सारी एफर्मेशन सुनते हैं, पढ़ते हैं, उनमें से कुछ ही आपके लिए अप्रोप्रिएट होंगी और उनसे आइडिया लेकर आपको खुद ही अपने लिए एफर्मेशंस को बनाना होगा। तो सबसे पहला जरूरी तरीका है कि आप एफर्मेशंस को प्रेजेंट मोमेंट में फोकस करके बनाएँ। आपकी एफर्मेशंस का जो कंटेंट होना चाहिए वो प्रेजेंट पर फोकस होना चाहिए। इसे एक उदाहरण से समझें। आपने कहा कि मैं अपना पैनिक अटैक कंट्रोल कर सकता हूं। आप ये नहीं कहेंगे कि मैं अपना पैनिक अटैक कंट्रोल कर लूंगा।
फ्यूचर के हिसाब से नहीं बनाना, आपको बनाना है कि मैं अपने प्रेजेंट मोमेंट में जब भी कभी मेरे को अगर पैनिक अटैक होता है तो मैं उसे कंट्रोल कर सकता हूँ। तो एक तो ये हो गया प्रेजेंट मोमेंट में फोकस्ड। साथ ही आप देखेंगे कि ये आप ऐसी कुछ एफर्मेशन बना रहे हैं जो कि एक्चुअल में भी हुआ नहीं है, पर फिर भी आप अपने दिमाग को कुछ इस तरह से यकीन दिलाते हैं कि आपके अंदर कुछ ऐसा करने की क्षमता है जो कि आपको किसी डिफिकल्टी का सामना करने में मदद दे। एफर्मेशंस जो होती हैं वो किसी गोल को अचीव करने के लिए होती हैं, मतलब पैनिक अटैक को कंट्रोल करना। पर अभी आपने पैनिक अटैक कंट्रोल नहीं किया है, उसके लिए तो आपको अलग से एक्शन लेने होंगे, रिलैक्सेशन एक्सरसाइज करनी होगी, माइंड में बहुत सारा कॉग्निटिव वर्क करना पड़ेगा जब आप पैनिक अटैक एक्सपीरियंस करेंगे। पर ये जो एफर्मेशन है ये प्रेजेंट मोमेंट में आपको अवेयर कराएगी, जब आपको पैनिक अटैक आएगा तो आपको ये अवेयर कराएगी कि मुझे किस तरह का एक्शन लेना है। तो आप अभी के अभी क्या कर सकते हैं उसके बारे में एक रिमाइंडर देना, ये लक्ष्य होता है Positive Affirmation का। तो इस तरह से हम एफर्मेशन को गोल से, लक्ष्य से अलग करके देखते हैं। पर कई लोग जब Positive Affirmations बोलते हैं वो अपने को ऐसा यकीन दिलाने लगते हैं कि जैसे बोलने भर से, सोचने भर से वो चीज हो जाएगी या वो हो चुकी है। इस तरह से दिमाग आपका नहीं बदलेगा, आपके मेंटल स्टेट में चेंज नहीं आएगा। इसीलिए आपको जो एफर्मेशंस बनानी है वो कुछ ऐसी चीज के लिए बनानी है जो कि आप एक्चुअल में करने वाले हो, जो कि एक्चुअल में होने वाला है। तभी आपकी जो एफर्मेशन होगी वो रियलिस्टिक भी होगी और उसके अकॉर्डिंग आप कुछ एक्शन ले पाओगे जिसका कि आप एक पॉजिटिव रिजल्ट देख पाओगे। Positive Affirmations को लेके दूसरी चीज ध्यान में रखने की है कि आप ये जो इंटरनेट पर जो मीम्स मिलते हैं, इंटरनेट पर जो बड़ी सारी कोट होती हैं, एक फोटो सी होती है और उस फोटो के ऊपर कोई कोट लिखा है, कोई रिलेशनशिप के बारे में, कोई मेंटल हेल्थ के बारे में, इस तरह की कोट्स, इस तरह की स्टेटमेंट से दूर रहें। ये एफर्मेशंस नहीं होती, ये लगता है कोई मोटिवेशनल कोट है या कोई इंसाइट देने के लिए कोई बात कही जा रही है। ये एफर्मेशंस नहीं है, इनको अपने पास इकट्ठा करके ना रखें, अपने मोबाइल में या अपने डिवाइस में सेव करके ना रखें कि आप सोचें कि इन्हें बाद में सुन लेंगे, इससे कॉन्फिडेंस आएगा। ये सारे कोट, कोटेशंस सुनने में, पढ़ने में अच्छे लगते हैं, अगर इनको पढ़कर कुछ इंसाइट आती है तो अच्छी बात है, पर इनको एफर्मेशन के तौर पर यूज नहीं करना है। बहुत से लोग अपने मोबाइल में बड़ी सारी ऐसी फोटोज को सेव कर लेते हैं, इंस्टाग्राम से, फेसबुक से, न जाने कहां कहां से, और उन्हें लगता है कि इनका इस्तेमाल करेंगे, पर ना के बराबर वो इन फोटोज का कभी इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि जब वो कोई सिचुएशन फेस कर रहे हैं तो वहाँ पर उनको ये जो थॉट्स हैं ये बहुत अप्रोप्रिएट नहीं लगती। ये एफर्मेशंस उस टाइम पर काम करती हुई नहीं दिखाई देती, इनफैक्ट ये सब याद भी नहीं रहती। तो एफर्मेशंस को बनाने की आदत कुछ इस तरह से बनानी है कि आप किसी भी सिचुएशन में इनको बना पाएं, सिंपल स्टेटमेंट्स हों और उस सिचुएशन में जो आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं वो सिर्फ उसी के बारे में हो।
जैसे मान लीजिए कि आपको अपने काम में बहुत तरक्की नहीं मिल रही, बहुत ज़्यादा आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट नहीं हो रहे और आप काफ़ी उदास हैं, काफ़ी हताश हैं, आपके मन में नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं अपने काम को लेकर, खुद को लेकर, तो ऐसे में आप जो Positive Affirmation बनाएंगे वो कुछ इस तरह की होगी: मेरे कोवर्कर्स बहुत अच्छे हैं, बहुत सपोर्टिव हैं और मेरे फैमिली मेंबर्स भी मेरे जॉब से बहुत खुश हैं। मेरा काम मुझे बहुत सेटिस्फाई करता है, मैं अपने काम में अपनी एबिलिटीज़ को एक्सप्रेस कर पाता हूँ और मुझे पता है कि मैं अपने और अपने आसपास के लोगों के लिए एक फ़र्क ला पा रहा हूँ, उनके जीवन में कुछ कंट्रीब्यूशन दे पा रहा हूँ। अब जब आप इस तरह की स्टेटमेंट्स बोलते हैं तो इसका सैलरी से तो कोई लेना देना नहीं है, पर इससे आपका ध्यान जो है वो सैलरी से होने वाली डिससेटिस्फैक्शन से हटके अपने लाइफ में जो दूसरी कुछ अच्छाइयां हैं, दूसरी जो आपकी जो लाइफ की वैल्यूज हैं, आपके लाइफ के कुछ पॉजिटिव एरियाज हैं, उस पर आपका ध्यान चला जाता है। और ये जो आपके लाइफ के एरियाज हैं ये रियलिस्टिक हैं, प्रेजेंट में हो रहे हैं और ये एफर्मेशन बोलते ही इमीडिएट इंपैक्ट आपके मूड और थॉट प्रोसेस पर पड़ता है, आप पॉजिटिव फील करने लगते हो। तो इस एफर्मेशन में आपने फोकस किया अपनी ब्लेसिंग्स पर, आपके लाइफ में जो चीजें हैं, जिन चीज के लिए आप आभार व्यक्त करते हो, ग्रेटिट्यूड फील करते हो। तो Affirmations जो है वो किसी गोल को अचीव करने को लेकर भी हो सकती हैं और अपनी लाइफ में अगर कोई अच्छाइयां हैं या कोई ब्लेसिंग्स हैं उनको याद करने के लिए भी हो सकती हैं। तो आप कई तरह से क्रिएटिव हो सकते हो Affirmations बनाने में, कई तरह से आप अपने एनवायरनमेंट को, अपनी लाइफ को एसेस कर सकते हो और उसके बारे में Affirmations बना सकते हो जो कि किसी भी सिचुएशन में आपको हेल्प कर सकती हैं। तो ऐसा नहीं है कि किसी एक सिचुएशन में एक ही टाइप की एफर्मेशन हेल्प करेगी, मल्टीपल टाइप की Affirmations आपको हेल्पफुल हो सकती हैं। और ये सब Affirmations जैसा कि बताया आपको खुद अपने लाइफ के अकॉर्डिंग बनानी होंगी, ना कि कहीं किसी यूट्यूब पर या किसी गूगल इमेजेस में या कहीं इंस्टाग्राम पे आपने कोई कोट पढ़ी और उसको सोच के आप अपने मन में रिपीट करें, नहीं। नेक्स्ट एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज ध्यान में रखने की जो कि Positive Affirmations को इफेक्टिव बनाती हैं वो ये कि इनको रियल रखें। ऐसी मनगढ़ंत Affirmations ना बनाएं जो कि आपके लाइफ से दूर दूर तक रिलेटेड नहीं है, जो कि आपके अभी मेंटल कंडीशन से भी रिलेटेड नहीं है, जो कि एक्चुअल में प्रैक्टिकल नहीं है, जिनके बेसिस पर आप कुछ एक्शंस भी नहीं ले सकते, जिससे कि आप अच्छे से कन्विंस भी नहीं हो सकते। जैसे मान लीजिए आप अपने लाइफ के एक बुरे फेज से गुजर रहे हैं जहां पर आपके रिलेशनशिप का ब्रेकअप हुआ है या आपका डिवोर्स हुआ है, और आप एक ऐसी एफर्मेशन लाने लगे कि मेरे जीवन में मैं सभी रिश्तों से बहुत ही संतुष्ट हूं, मैं अपने सगे संबंधियों से बहुत प्रेम करता हूं या प्रेम करती हूं, मेरे जीवन में मेरे हस्बैंड वाइफ एक बड़ा फर्क ला रहे हैं और मेरे जीवन को संतुष्ट बना रहे हैं। इस तरह के Affirmations अगर आप पढ़ोगे, कहीं पर सुनोगे, तो आप पर किसी तरह से भी ये काम नहीं करेंगी।
तो ये रियलिस्टिक होना बहुत ज़रूरी है इन एफर्मेशंस को। या जैसे मान लीजिए आप दवाइयाँ ले रहे हैं डिप्रेशन के लिए और दवाइयों का बहुत अच्छा असर नहीं आ रहा, थोड़ा बहुत ही असर आ रहा है, पर फिर भी आप दवाइयाँ तो लेना चाहते हैं, दवाइयों को लेकर तो पॉजिटिव हैं, पर कई बार आपके मन में डाउट आता है कि ये दवाइयाँ मुझे हेल्प करेंगी या नहीं करेंगी, इन दवाइयों को लेने का क्या फ़ायदा, मुझे छोड़ देना चाहिए, कुछ इस तरह के डाउट्स और शंकाएँ आपके मन में आएंगी। और कोई भी मेंटल हेल्थ चेंज जो होता है वो थोड़ा समय लेता है, दो चार छः महीने आठ महीने साल भी लग सकता है एक बेटर मेंटल हेल्थ अचीव करने में। तो ऐसे में आप ये एफर्मेशन बोल सकते हैं कि मैं अप्रिशिएट करता हूं अपने डॉक्टरों को और अपने आसपास के लोगों को जो कि मेरे मेंटल हेल्थ रिकवरी में मेरा साथ दे रहे हैं। मैं अप्रिशिएट करता हूं उन दवाओं को जो कि मेरे अंदर थोड़ा बहुत बदलाव ही सही पर एक पॉजिटिव बदलाव ला रही हैं। मैं जानता हूं कि मेरी जो मेंटल हेल्थ है वो धीरे-धीरे बेहतर होगी, पर फिर भी मैं काफ़ी कॉन्फिडेंट हूं कि आज नहीं तो कल इलाज मुझ पर असर डालेंगे और मैं एक बेहतर मानसिक स्वास्थ्य अचीव करूंगा या अचीव करूंगी। तो इस तरह का जो एफर्मेशन है ये काफ़ी रियलिस्टिक है, आपको एक विजन देता है, एक स्कोप देता है, एक उम्मीद देता है और साथ ही आपको अपने इलाज के लिए, अपने ऊपर किए गए जो एफर्ट्स हैं उनके लिए बहुत प्रैक्टिकल बनाता है और रियलिस्टिक बनाता है। आपके मन में जो भी डाउट या नेगेटिविटी आती है इलाज को लेकर, उससे हटाकर आपको पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जाती है इस तरह की एफर्मेशन। तो Positive Affirmations का मतलब है कि थोड़ी पॉजिटिव होनी चाहिए ये एफर्मेशंस, बहुत ज्यादा पॉजिटिव ना हो। ऐसे ना बोले खुद को जिसे हम कहेंगे ultra positive, super positive affirmation, जैसे मैं मानसिक तौर पर पूरी तरह से स्वस्थ हूं, मैं अपने इलाज से पूरी तरह संतुष्ट हूं, मेरे जीवन में सभी लोग मेरी मदद कर रहे हैं, मैं जीवन में बहुत ही सफल हूं। अब ये सारी एफर्मेशंस बिल्कुल उल्टी हैं, जो हो ही नहीं रहा है आपकी लाइफ में उसके बारे में बोलने से कोई फायदा नहीं आएगा, ये एफर्मेशंस पूरी तरह से बेकार साबित होंगी। तो ये रही तीन ऐसी स्ट्रेटजीज जो कि ध्यान में रखने की हैं, जिसकी मदद से आप बेस्ट से बेस्ट Positive Affirmation अपने लिए बना सकते हैं। थोड़ी मेहनत से और अपने थेरेपिस्ट की मदद से आप अच्छी से अच्छी एफर्मेशंस बना पाएंगे और अपने मेंटल हेल्थ को या कोई भी लाइफ का दूसरा एरिया हो उसको बेहतर बना पाएंगे। पर कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं, कुछ ऐसे रीजंस होते हैं जिसकी वजह से ये Positive Affirmations बिल्कुल काम नहीं करती। तो ये कब काम नहीं करती ये Positive Affirmations? पहली चीज तो समझने की यह है कि Positive Affirmations सभी लोगों पर काम नहीं करती, साथ ही वो हर तरह की सिचुएशन में भी काम नहीं करती। आप लाइफ के किसी भी प्रॉब्लम एरिया के लिए एफर्मेशंस बनाना शुरू कर देंगे, बोलना शुरू कर देंगे, तो जरूरी नहीं कि आपके लिए ये इक्वली काम करें। अगर आपके एंजाइटी के लिए ये हेल्प करी हैं, जरूरी नहीं कि आपको अगर डिप्रेशन होता है या आपको अगर वेट के इश्यूज आते हैं, वेट गेन हो जाता है, तो जरूरी नहीं कि इन एरियाज में ये एफर्मेशंस काम कर पाएं। साथ ही कुछ लोग काफी डाउट करते हैं, काफी सस्पिशियस होते हैं, किसी भी तरह के ट्रीटमेंट पर बहुत जल्दी फेथ नहीं ला पाते, या उनके अंदर बहुत सारी नेगेटिविटी होती है, मतलब बहुत सारे नेगेटिव बिलीफ्स होते हैं। ऐसे में वो बहुत जल्दी कन्विंस नहीं हो पाते कि इन थॉट से वो कैसे काम करेंगे, कैसे ये हेल्प करेंगी। इन लोगों पर भी ये एफर्मेशंस काम नहीं करती।
YouTube पर देखने से लगता है कि सारी दुनिया Positive Affirmation सुन रही है, सारी दुनिया पॉजिटिव हो गई होगी, पर बहुत सारे लोग जो इनको ट्राई करते हैं, कई बार वो लंबे समय तक ट्राई करते रहते हैं इस उम्मीद से कि हम पर ये असर ले आएगी, काम कर जाएगी, पर बहुत से लोगों पर काम नहीं कर पाती। इसलिए इन Positive Affirmation से बहुत ज़्यादा ऑब्सेस होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा इन्हीं पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। कई बार लोगों के अंदर बहुत सारे अपने को लेकर नेगेटिव बिलीफ्स होते हैं जो कि उनको बहुत ही जकड़े रहते हैं। वो चाहकर भी अपने लाइफ के किसी एरिया में कितना भी पॉजिटिव सोच लें, अपने अंदर ज़्यादा बड़ा बदलाव नहीं देख पाते। तो ऐसे में ज़रूरी होता है कि कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी पर ही पूरा रिलाई किया जाए और जो भी आपके अंदर जो नेगेटिव बिलीफ्स हैं अपने को लेकर, उनको बाहर निकाला जाए, उनको जाना जाए और उनको करेक्ट करने के तरीके सीखे जाएं जो कि आप सीबीटी में सीखते हैं। और इसके लिए ज़रूरी होगा कि आप एक थेरेपिस्ट से मिलें। खुद अगर अपने लेवल पर अगर आप सीबीटी ले सकते हैं, वीडियो देखकर किताब पढ़कर हो जाता है तो बहुत अच्छा है, नहीं तो थेरेपिस्ट से आपको कंसल्ट करना होगा। साथ ही ध्यान रखें, कई बार कुछ लोग अपनी मेंटल डिसऑर्डर को बहुत सीरियसली नहीं लेते। वो इस उम्मीद में रहते हैं कि शायद थोड़े बहुत एफर्ट से ही मेंटल डिसऑर्डर चला जाएगा। उनको बहुत ज़्यादा मूड रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, मॉडरेट या सीवियर लेवल की मेंटल हेल्थ कंडीशन हो सकती है। ऐसे में अगर वो सिर्फ ये सोचें कि एफर्मेशन से ही काम हो जाएगा तो वो गलती कर रहे हैं, वो चूक कर रहे हैं। सिर्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाने से, सिर्फ एक पॉजिटिव आउटलुक लाने से उनके अंदर बदलाव नहीं आ सकता, क्योंकि डिप्रेशन की वजह से उनके अंदर जो नेगेटिविटी है, जो नेगेटिव बिलीफ्स हैं, वो उनको जकड़े बैठा है। इसलिए जब तक वो डिप्रेशन को दूर करने के लिए सीबीटी नहीं लेंगे, उनके अंदर वो कॉन्फिडेंस या दूसरे जो इश्यूज हैं वो दूर नहीं होंगे। तो आपने कोई वीडियो सुन ली कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए Positive Affirmations, पर उनका कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस डिप्रेशन की वजह से गिरा हुआ है। तो डिप्रेशन को हील करना पड़ेगा, तब जाकर आपका कॉन्फिडेंस बेटर होगा। इसीलिए इस तरह के नेगेटिव थॉट पैटर्न्स को आइडेंटिफाई करने के लिए, इनकी जड़ में जाने के लिए और इनको सही टेक्निक से दूर करने के लिए थेरेपी लेनी पड़ती है। कई सारी कोपिंग स्ट्रेटजीज सीखनी पड़ती हैं और इन सब थेरेप्यूटिक स्ट्रेटजीज के साथ एफर्मेशंस को यूज करना पड़ता है, तभी ये एफर्मेशंस अपना सबसे अच्छा रिजल्ट ला पाती हैं। तो ये रही पूरी डिस्कशन कि Positive Affirmations कैसे काम करेंगी, किस तरह से इनको अच्छे से बनाया जा सकता है, कैसे इनसे फायदा लिया जा सकता है और किन कंडीशंस में ये काम नहीं करती। इस तरह से समझ के अगर आप Positive Affirmations को अप्लाई करेंगे तो ही आप अच्छे से इनका लाभ ले पाएंगे। इस तरह की और डिस्कशंस देखने के लिए चैनल पर बने रहें। इस तरह के और विषयों पर चर्चा करता रहूंगा। ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।